Welcome friends, तो आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ पत्ते गोभी की सब्ज़ी की रेसिपी, जिसे मैंने फ़िश के हेड को डालकर बनाया है। ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी होती है और एक बहुत पॉपुलर बंगाली रेसिपी है जो कि खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है फ्रेंड। ये हमारे सिंपल से पत्ता गोभी के टेस्ट को बहुत ही औसम कर देती है और बनाना बहुत ही सिंपल है और लुक सामने से देखिए। तो चलिए इसे झटपट बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक रेहू फ़िश के हेड को लिया है फ्रेंड और उसे हम मैरिनेट करेंगे। सबसे पहले हल्दी देंगे हाफ़ टी स्पून और हाफ़ टी स्पून नमक और इसे अच्छी तरह से अपने हाथों से मिलाएंगे। अंदर तक सारे मसाले को डालेंगे, मीन्स हल्दी और नमक को, और इसे अच्छे से मिलाने के बाद हम इसे रेस्ट पर पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि नमक और हल्दी अच्छे से मैरिनेट हो जाए हमारे हेड के साथ। तो चलिए, यहाँ पे मैंने मस्टर्ड ऑयल पहले से गर्म होने रख दिया था फ्रेंड, अच्छी तरह गर्म कर लें और ऐड करेंगे अपने fish head को और इसे अच्छी तरह से पलटते हुए हर तरफ से फ्राई करेंगे, अच्छी तरह कुक करेंगे मीडियम टू लो फ्लेम पर। और देखिए इसे अच्छी तरह से मैंने पलटते हुए हर तरफ से चारों तरफ से लगभग फ्राई होने दिया है। तो इस हेड को फ्राई होने में फ्रेंड तकरीबन छः से सात मिनट लग जाएंगे और अच्छी तरह से हमें इसे लाल होने तक, सुनहरा होने तक फ्राई कर लेना है। तो देखिए हमने फ़िश को अच्छी तरह से फ्राई कर लिया है, तो इसे अलग निकाल लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड, सेम ऑयल में हमें ऐड करना हाफ टी स्पून काला जीरा और ऐड करेंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज जिसे मैंने पतले स्लाइस में काट लिया है और इसे अच्छी तरह से भुनेंगे, तब तक भुनेंगे जब तक कि हमारा प्याज गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो देखिए फ्रेंड, तकरीबन पाँच मिनट लगे हैं और प्याज हमारा देखिए परफेक्टली गोल्डन ब्राउन है। तो अब इस पॉइंट पे ऐड कर देते हैं इसमें लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ पे हम वन एंड हाफ टी स्पून लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे, साथ ही दो टमाटर और हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। साथ ही हाफ टी स्पून हल्दी, धनिया और ज़ीरे का पाउडर ऐड करेंगे और स्वाद अनुसार नमक। तो फ्रेंड नमक आप हिसाब से डालें क्योंकि हमने fish head में भी नमक का इस्तेमाल किया है, तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक को ऐड करें और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से आपस में मिला लेंगे। और हरी मिर्च को बीच से स्लिट करके मैंने डाला है और इसे कवर करके कुक होने देंगे। तो देखिए फ्रेंड, छः सात मिनट लगे हैं और देखिए ऑयल अच्छी तरह से सेपरेट हो चुकी है, हमारे टमाटर भी बहुत अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो इसे अच्छी तरह से इस तरह मैश कर लेते हैं और अब इसमें ऐड करते हैं पत्ता गोभी। तो मैंने यहाँ पे आधा पत्ता गोभी, तकरीबन 250 ग्राम पत्ता गोभी लिया है और पतले पतले टुकड़ों में काटा है और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। और यहाँ पे हमारा जो फ्लेम होगा फ्रेंड वो मीडियम लो होगा और इसे कवर करके कुक होने देंगे पाँच मिनट के लिए। तो देखिए फ्रेंड, पाँच मिनट हो चुके हैं और चलिए इसे मिलाते हैं। देखिए हमारे पत्ते गोभी हल्के हल्के सॉफ्ट होने शुरू हो चुके हैं और देखिए अब इजीली ये मसालों के साथ मिल जा रहे हैं। तो अब इस पॉइंट में इसमें ऐड कर देंगे हम अपने fish head को, जिसे अच्छी तरह से हमने तोड़ लेना है। तो देखिए मैंने इसे तोड़ लिया है और इसे ऐड कर देंगे एज it is और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। fish head को तोड़कर डालेंगे फ्रेंड, तो इससे हमारा fish head का जो ऑयल है और फ़िश का जो फ्लेवर है अच्छी तरह से हमारे bandhagopi में मिल जाएगा।
और इसे कवर कर देंगे और इसे कुक होने देंगे पाँच से सात मिनट के लिए। तो देखिए फ्रेंड, तकरीबन सात आठ मिनट मैंने इसे कवर करके कुक किया है। बीच बीच में इसे चला लिया था और देखिए परफेक्टली हमारी पत्ता गोभी गल चुकी है और fish head भी बहुत प्रॉपरली मिल चुकी है। खुशबू बहुत ज़्यादा अच्छी आ रही है फ्रेंड, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। और इस पॉइंट पे इसमें ऐड कर देंगे वन फोर टी स्पून गरम मसाला का पाउडर और साथ ही बारीक कटे हुए धनिया के पत्ते को और इसे भी अच्छी तरह से मिला लेंगे। और इसे अच्छे से मिलाने के बाद फ्रेंड हम इसे कवर कर देंगे और फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और इसे कुक होने देंगे सिर्फ दो मिनट के लिए, ताकि सारा मसाला और धनिया पत्ता का फ्लेवर आपस में अच्छी तरह से मिल जाए। तो इसे कवर कर देते हैं और दो मिनट के बाद ढक्कन हटाते हैं। देखिए सारे ऑयल अच्छी तरह से सेपरेट हो चुके हैं और खुशबुएं बहुत अच्छी आ रही है फ्रेंड। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। मैं आपको सामने से दिखाती हूँ। तैयार है हमारा पत्ता गोभी जो कि मैंने fish head के साथ बनाया है। देखिए कितनी अच्छी बाइंडिंग आई है इसमें और इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है फ्रेंड। बनाना तो बहुत ही सिंपल था। तो इस रेसिपी को आप भी अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए और रेसिपी अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।